हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में, जिसमें आप लोगों को मैं आज बताऊंगा कि इस स्टैंड में में आप कैसे अपने कैमरे को फिक्स करते हैं। इस बात को मैं आपको बताना चाहूँगा। तो चलिए आइए सीखते हैं कैसे। लोगों को कैमरे लगाने पे बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि उसमें कैमरा बहुत ही महंगा होता है, जिससे हमें ऊपर चूड़ी कसना या कैसे गिर उर ना जाए, इसको दिक्कत होती है। तो चलिए आज हम सीखते हैं। तो सबसे पहले हम इसको ऊपर वाले जो हेड है इसका, इसको हम निकालेंगे। निकालने के बाद हम इसको अपने कैमरे को लेंगे। तो चलिए कैमरा लेते हैं हम। ये रहा हमारा कैमरा जिसमें हमको ये फिक्स करना है। तो ये कैमरा है कैनन का एम टू हंड्रेड, जिस मैं कैमरे के बारे में पूरा डिटेल दूंगा अपने आने वाले सारे वीडियो में। तो चलिए हम आज फिक्स करने का पहला सिखाते हैं कि कैसे कैमरे के फिक्स किया जाता है। तो ये जैसे है, आप हेड को देख सकते हैं, इस हेड को। तो हम ये इसमें यहाँ पे नट की तरह एक हुक की तरह होगा, तो इसको आप हल्के हाथों से इसको उठाइए और फिर इसको पकड़ लीजिए। तो देख सकते हैं ये मैंने पकड़ लिया है। इसको ले जाके अपने कैमरे के यहाँ स्क्रू टाइप का आप देख सकते हैं जो है, उसमें इसको कसना है बस। तो कसना शुरू करते हैं, पग, मगर ये कसने का एक तरीका होता है जो कि एकदम हल्के हाथों से और ज़्यादा टाइट नहीं कीजिएगा। आपको लगता है कि कैमरे, कैमरा है तो इसको जो टाइट ज़्यादा करना चाहिए, तो इस टाइट ज़्यादा नहीं करना चाहिए इसको, क्योंकि लिए अंदर के जो चूड़ी है मिस कर जाएगा, जिसके बाद आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगेगी। और इसको ये जो है, इसको हमेशा इस तरह बैठा देना चाहिए। अब इसको बैठा के ही अपने ये हेड पे हेड पे लगाने की कोशिश, क्योंकि उल्टा लगाना चाहिए, जिससे आपका कैमरा एकदम स्टेबल रहे। तो ये देख सकते हैं आप, ऐसे लगा सकते हैं।
हम्म, काट दे।
तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि कैसे इसको सेट करते हैं। तो ये हल्के हाथों से, ये पहले सबसे पहले इसको देखिए, ये उठाएंगे, ठीक, उसके बाद इसमें सेट करने की। चलिए दोस्तों तो हम सीखते हैं। ये जैसे ये स्टैंड, ये कैमरा है, मेरा कैमरा है जिसको स्टैंड में लगाना, तो ये सबसे पहले इधर की ओर ऊपर की ओर लगाइए आप।
अंदर कीजिए और फिर इसको लगाइए और फिर ये बंद कर दीजिए। अब ये कैमरा आपका पूरे स्टेबल तरीके से, से लग गया है। आप देख सकते हैं इसमें पूरे स्टेबल तरीके से लग गया है। अब हम इसको टाइट करके टाइट कर देते हैं। अब फिर हम दिखाते हैं आपको। तो ये टाइट करने के बाद ये देखिए पीछे में मैं आपको दिखा रहा हूँ तो कितना स्टेबल है हमारा कैमरा। स्टेप देख, स्टेप बीच में है तो ये देख सकते हैं कितना स्टेबल है। अगर हम खड़ा करेंगे तो ये देखिए खड़े होने के बाद देख सकते हैं आप, खड़े करने के बाद हमारा ये कैमरा कितना स्टेबल रहता है। तो ये आप, मैंने तिरछा तो आपको दिखाई दिया, अब स्टेबल में देख सकते हैं कितना स्टेबल रहता है। पर इसे सावधानी से यूज कीजिएगा। और इस स्टैंड का और कैमरे का पूरा फुल सेटिंग मैं सारा चीज़ आपको आने वाले सारे वीडियो में सिखाऊंगा और पूरी तरह से आपको बताऊंगा। तो इसके लिए आपको काम एक करना पड़ेगा छोटा सा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और मेरे साथ ऐसे ही मेरे परिवार में जुड़ जाइए और इसी तरह अपने परिवार को बढ़ाइए। तो थैंक यू वेरी मच.